दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसे गाव के बारे में सुना है, जा रहने वाले हर व्यक्ति ने अपने सरीर के हर अंग पर राम नाम लिखवा रखा है? साइद आपको ये पागलपन लगे, लेकिन ये सच है. ये गाव 36 गड़ में बसा हुआ है, और इसे राम नामी समाज के नाम से जाना जाता है. इस समाज में पिछले 100 सालों से ये प्रंप्रा चली आ रही है, कि यहाँ के हर व्यक्ति को अपने सरीर पर राम नाम गुदवाना पड़ता है, जिसके बाद वे ना तो किसी मंदर में जाते हैं और ना ही किसी मूर्थी की पूजा करते हैं. आपको ये उनके पगवान के पृति भक्ति लग रहे होगी, लेकिन असल में तो ये एक समाजिक बगावत है, और ये कानी राम नाम के टैटू से ही सुरू होती है. कहा जाता है कि आज से करीब 100 साल पहले हिंदूआ की कुछ उची जाती वाले लोगों ने इस समाज के लोगों को मंदर में आने से रोका. काफی समय तक्विरोद के बाद भी जब इन लोगों को मंदिर में पूजा करने के अरोमती नहीं मिली तो उन्होंने अपने पूरे सरीर पर राम नाम के टेटू बनवाने शुरू कर दिये और मंदिर में जाकर मुर्ती पूजा को भी बंद कर दिया रामना में टंडन जिनकी उमर 76 वर्स है वे रामना में सवाज के एक व्यक्ति हैं और 36 गड़के बहुत पिछड़े इलाके जम गाहन में रहते हैं वे पिछले 50 सालों से इस परमप्रा को निबा रहे हैं हलाकि 50 साल में उनके सरीर पर बने टैटू कुछ दूदले जरूर हो गए हैं लेकिन आज भी उनके विश्वास में कोई कमी नहीं आई है इसी तरह जम गाहन गाहों के पास एक दूसरा गाह है गोरबा जा 75 वर्स ये एक मेला पुनई बाई भी इस परमप्रा को सालों से निबा रही है उन्होंने भी अपने पूरे सरीर पर टैटू बनवा रहे हैं पुनई का मानना है कि भगवान पर किसी एक जाती का हक नहीं हो सकता क्योंकि भगवान नहीं सभी जाती के लोगों को बनाया है और इस तरह सब भगवान की समान संतान हुए जी हां राम नामी सवाज की अधूनिक पीड़ी पिछले कई सालों से अपनी परमप्रा को भूल चुकी है वैसे आपको बता दे कि राम नामी सवाज की कुल जन संक्या करीव एक लाख है जिन में से अधिकतर लोगों के पूरे सिरी पर नाम नाम के टैटू बने हैं लेकिन समय के साथ नई पीड़ीों ने इस परमप्रा को अपनाना कम कर दिया इसका कारण है कि आज राम नामी सवाज के बच्चे दूसरे सेरों में जाकर काम करने या पढ़ाई करने लगे हैं जिस वज़ जैसे वे अपने पूरे सिरी पर इस तरह के टैटू बनवाना पसंद नहीं करते बलकि वे सरीर के किसी हाथ इस से जैसे की हाथ, कमर या पैर पर राम नाम जूर लिखवाते हैं ताकि उनकी संस्क्रिती पूरी तरह से कतम ना हो ये तो आप समझे चुके होंगे कि ये समाज बाकी समाजों से काफी अलग है और इसलिए इनके कुछ ऐसे नियम भी है जिने जानकर आप हैरान रह जाओगे जैसे की जो भी बच्चा इस समाज में पैदा होता है उसके दो साल के होने से पहले ही उसकी चाती पर राम नाम गुदवाना अनिवारे है और एक बार जिस वक्ति के स्रीर पर राम नाम का नाम टैटू बन गया वो कभी भी शराब, मास या इस तरह की कोई भी चीज नहीं खा सकता साथी उसके लिए में साल राम नाम बोलना ही आवशक है सिर्फ इतना ही नहीं इनकी दिवारों पर भी राम नाम लिखे होते हैं ये कपड़े भी ऐसे पहनते हैं जिन पर राम नाम लिखा हो और एक दूसरे को पुकारने के लिए भी राम राम ही बोलते हैं इस समाज की एक खास बात ये भी है कि इसने अपने सब्वे नियमों और कानूनों को कानूनी तरीके से रेजिटर भी कराय हुआ है और हर पांस साल उनके बहां अलग-लग चुनाव भी होते हैं आपको बता दें कि समाज में अगर कोई व्यक्ति अपने स्रीर के किसी भियान पर राम नाम लिखवाता है तो वो राम नामी कहलवाएगा माते पर नाम लिखवाने से सिरोमनी और पूरे माते पर नाम लिखवाने से सरवांग राम नामी बनता है वहीं जो अपने पूरे सिरी पर राम नाम लिखवाएंगे वो नक्षिक राम नामी कहलाते हैं वैसे तो आज कानून ने हर जन्या ऊच नीच गरीवी अमीरी सब को बराबरी का दर्जा दे दिया है लेकिन अभी तक इस समाज के लोगों को इनका हक नहीं मिला है लेकिन इस समाज के लोगों ने अब तक अपने उम्मिद भी नहीं कोई है तो दोस्तों इन लोगों के इस विजितर परता और रिवाज के बारे में आपका क्या कहना है हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें तो थाल रिएर आपको उच्छी लुट नागर से से विजितर दो किया से स्थे टाइब करें